अस्सलाम वालेकुम eight class how are you eight class science का आज हम लोग पेज नंबर फोर्टी वन पे टॉपिक करेंगे हेल्थ सेहत क्या है। जैसे एग्रीकल्चर में उसके बाद वैक्सीन्स वगैरह में बायोटेक्नोलॉजी ने अपनी खदमात सर अंजाम दी, इसी तरह सेहत के शोबों में, हेल्थ के शोबे में भी बायोटेक्नोलॉजीज़ ने बहुत ज़्यादा अपनी खदमात सर अंजाम दी हैं। Biotechnology techniques are also used for curing diseases and improving health. The diseases for which previously no adequate treatment was available can be treated using biotechnology techniques. कह रहे हैं कि बहुत सारी ऐसी लाइलाज बीमारियां हैं जो बायोटेक्निक की वजह से आज के दौर में उसके इलाज हो रहे हैं। Identification of root cause of diseases, productions of medicine of fighting against diseases and curing corrections of genetic defects etc are the major roles of technology in developing better health. Uh, various biotechnology products which are used to save lives include कह रहे हैं कि बहुत सारी जो ऐसी बीमारियां हैं जो जो कह रहे हैं कि जेनेटिक नुक्स की वजह से हैं, उनके बहुत सारे तरीक़ों में जो ज़िंदगी बचाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले बायोटेक्नोलॉजी की सेहत में नुमायाँ खदमात हैं और उसमें बहुत सारी ऐसी बायोटेक्नोलॉजी प्रोडक्ट्स हैं जो उन्होंने बायोटेक्नोलॉजी की वजह से दरियाफ़्त हुई हैं हेल्थ के मामले में। इंसुलिन है useful for diabetes. Insulin biotechnology की एक ईजाद है, शुगर यानी जो शुगर के मरीज़ों के लिए मुफीद है। वैक्सीन्स हैं used against many infectious infectious diseases, वबाई बीमारियों से बचाव के लिए ये मुफीद है। ग्रोथ हार्मोन है यूज़फुल फॉर स्टिमुलेटिंग ग्रोथ, जो बढ़ोतरी के अमल को तेज़ करने के लिए मुफीद होती है। उसके बाद beta endorphin a pain killer drug है, बीटा एंडोर्फिन है दर्द से सुकून पाने के लिए। इंटरफेरोन है एंटी वायरल प्रोटीन, वायरस से फैलने वाली जो बीमारियाँ हैं उनके खिलाफ प्रोटीन्स। ये सारी वो मेडिसिन हैं जो बायोटेक्नोलॉजी की वजह से प्रोडक्ट्स बनी हैं, ठीक है। उसके बाद है इम्पोर्टेंट बायोटेक्नोलॉजी टेक्निक्स, चंद अहम बायोटेक्नोलॉजी की जो तकनीक टेक्निक्स है वो देखेंगे। जीन थेरापी, ये भी हेल्थ से रिलेटेड है, बीमारियों के खिलाफ है। Gene therapy, Gene therapy is an advanced biotechnology techniques which is used to cure uh, genetic and acquired diseases like cancer and AIDS. In this uh, process, defective gene are uh, supplanted or replaced by normal gene. कह रहे हैं कि जीन थेरापी कैंसर और एड्स जैसी बीमारियों के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला एक तरीका है। इस तरीका में जो इफ़ेक्टेड जीन्स है उसकी कमी को उसकी कमी को पूरा कर दिया जाता है और नॉर्मल जीन से तब्दील किया जाता है। मीन्स कि किसी पर्सन में एड्स है, कैंसर है, उसको जो डिफेक्टिव जीन्स है उससे रिप्लेस करके उसकी कमी को पूरा करके तो नॉर्मल जीन्स उसमें तब्दील किया जाता है। एक ये मेथड है। सेकंड है जेनेटिक टेस्टिंग। जेनेटिक टेस्टिंग क्या है? Genetic testing is one of the latest biotechnology techniques used for genetic diagnose of inherited diseases. It involve the direct examinations of DNA molecule. It is also used to determine a child's paternity or person.
Are persons कह रहे हैं कि जेनेटिक टेस्टिंग बायोटेक्नोलॉजी की एक वो जदीद तरीन टेक्निक है जो मौरूसी बीमारियों की तशख़ीस के लिए इस्तेमाल होती है। इसमें डीएनए के मालिक्यूल का एक टेस्ट किया जाता है और इस टेस्ट से बच्चों की जो शनाख्त है, आबाओ अजदाद का पता भी लगाया जा सकता है, ठीक है।